अगर आपको मौका मिले कि सीधी वैकेंसी होगी, कोई एग्जाम नहीं होगी, तो क्या आप इसमें फॉर्म भरेंगे? जी हाँ, आज ऐसी ही वैकेंसी के बारे में बात करूंगा जो बिना एग्जाम दिए और आपके नॉलेजेबल के अनुसार आप लोगों को नौकरी मिलेगी और एक लाख से अच्छी खासी सैलरी आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्टिंग सैलरी से लेके अंत तक सैलरी आप लोगों को काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और ये जयपुर मेट्रो की बात मैं करने जा रहा हूँ। जी हाँ, मेट्रो के अंदर वैकेंसी निकली हुई है और काफ़ी एक्सपीरियंस वाले युवक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन और योग्यता के साथ अपन बात करें, इसके जो आयु सीमा वगैरह है, सिलेक्शन प्रोसेसर वगैरह हैं, इन सारी चीज़ों की बात करें तो आज एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और जो इसकी खासकर तैयारी कर रहे हैं तो वो भी इसके साथ जान लीजिएगा। अगर तैयारी कर रहे हैं और इसके बड़ी वैकेंसीज का भी इंतज़ार कर रहे हैं तो वो इंतज़ार करते रह जाएंगे, क्योंकि कोई वैकेंसी इसकी आने के चांसेस नहीं है। जब से मेट्रो की जो जयपुर मेट्रो जब से चली है जयपुर के अंदर, तब से कोई बड़ी वैकेंसी नहीं आई है। और जब भी आई है डायरेक्ट भर्ती आई है या फिर एक्सपीरियंस वाले युवक के लिए भर्ती आई है। देखते हैं इस बार ये वाला विज्ञापन क्या कहने वाला है, खासकर आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें कई विद्यार्थी हैं जो आईटीआई, डिप्लोमा, बीटेक वगैरह या ग्रेजुएशन वगैरह की क्वालिफिकेशन लेके बैठे हुए हैं और सोच रहे हैं कि हम भी इसमें कभी जॉब करेंगे। तो दोस्तों आपका क्या क्या मानना है कमेंट में ज़रूर बताएं। लेकिन आज मैं जो अपडेट देने जा रहा हूँ, ये कुछ पदों पर वैकेंसी निकली हुई है। इसमें डायरेक्ट वैकेंसी होगी, क्योंकि मैंने थोड़ा सा विज्ञापन देखा था और विज्ञापन मैं आप लोगों के साथ ही शेयर करूंगा। ये इसका पूरा विज्ञापन अपन देखें तो यहाँ पे ऑफिशियली साइट है, ये इसके ऑफिशियली साइट है और ये इसका ऑफिशियली विज्ञापन आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाला हूँ, ताकि अपन इसके बारे में पूरी जानकारी लें और पूरी जानकारी लेके ही आप लोग इसमें आवेदन करें। तो आज हो चुकी है सात दिसंबर और ये विज्ञापन जारी हुआ था करीबन 29 नवंबर को, यानी कि 29 नवंबर को ये ऑफलाइन ही जारी किया गया था संस्था के जरिए। और न्यूज़पेपर या न्यूज़ एजेंसी में मुझे कोई इसकी अपडेट नहीं मिली, लेकिन अभी जस्ट कुछ समय बाद इसकी अपडेट मिली और तुरंत मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। अब इसमें मैंने बिना एग्जाम का क्यों ये टॉपिक छेड़ा है, इसका मैं रीज़न बताता हूँ आप लोगों के लिए। तो देखिएगा, ये इसके अंदर सबसे पहले मैं मोस्टली आप लोगों को बिना एग्जाम क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि कई विद्यार्थी होंगे जिसे मजाक समझ रहे होंगे। इसका रीज़न मैं बताता हूँ। सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि ये देखिएगा, इसके अंदर पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है मिनिमम, टू इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा गया मिनिमम, अलग अलग पोस्ट के अनुसार अलग अलग एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो एक्सपीरियंस से मांगा गया है तो आप लोग सोच सकते हैं कि एक्सपीरियंस है तो वो विद्यार्थी को एग्जाम देने की क्या जरूरत है, वो सीधा नौकरी पा सकता है इसके अंदर। इस वे में मैंने आप लोगों को ये ज़रूर बताया कि इसकी कोई एग्ज़ाम नहीं होगी और जिन लोगों से पाँच साल का, दो साल का, तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है तो वो क्या एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए कोई एग्ज़ाम नहीं होगी। और ये सीधी वैकेंसी होगी। तो फिर भी मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों के पास एक्सपीरियंस है तो आप लोग डायरेक्ट प्रोजेक्टर के लिए आवेदन कर सकते हैं, एक्सपीरियंस या ऑपरेटर के लिए आवेदन कर सकते हैं, या फिर एसटी स्टेशन मास्टर्स के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को जनरल मैनेजर प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अपन बात करें इसके और अलग अलग पोस्टेज हैं जिनके लिए आप लोग आवेदन करेंगे। अब मैं पोस्टों की बात कर लेता हूँ। आप लोगों को बता दें कि पोस्ट कोई ज़्यादा नहीं है। जैसे जनरल मैनेजर की पोस्ट है एक है, जैसे जनरल मैनेजर एडमिन की पोस्ट है एक है, जैसे कि अपन बात करें इसमें जनरल ऑपरेशन ऑपरेशन की पोस्ट है एक है। तो यानी कि सब पोस्ट के अनुसार एक एक दे रखी है और उनकी आयु सीमा फिक्स है, सभी की एक जैसी आयु सीमा होगी, जैसे कि इक्कीस से चौबीस वर्ष या सत्ताईस वर्ष से अधिकतम की होगी। उसके लिए आप लोगों को विज्ञापन देखना होगा अगर इसमें आवेदन करना है तो। तो ये थोड़ा आप लोगों को क्लियर करना होगा। उम्मीद करूंगा कि ये चीज़ आप लोग समझ चुके होंगे। अब जबकि अपन और डिटेल्स की बात करें फॉर्म भरने के बारे में, तो आपको बता दें फॉर्म बिल्कुल ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन फॉर्म नहीं जमा करवा सकते हैं। ऑफिशियल साइट पे जाके आप लोग ये फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं, यहीं से आप लोगों को ये फॉर्म मिलेगा। अब इसमें एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें, क्योंकि अब फॉर्म जिन्हें भरना है वो फॉर्म भरेगा ही, क्योंकि उसके लिए ज़रूरी है और उसके पास अच्छी खासी क्वालिफिकेशन है तो वो इसमें ज़रूर फॉर्म भर सकता है। उसके लिए क्या एप्लीकेशन होगा, क्या उसका होगा, तो आपको बता दें कि टोटल वैकेंसी तो बाईस है, जिसमें S C, S T, O B C, general वगैरह सबको काउंट किया गया है, जिसमें डिपार्टमेंट वाले भी होंगे, जिसमें आप लोग सभी होने वाले। लेकिन एक चीज़ और क्लियर कर लीजिएगा, तीस दिसंबर इसकी आवेदन की अंतिम तारीख होगी। अगर तीस दिसंबर से पहले आप लोग इसका फॉर्म भर देते हैं तो आप लोगों का फॉर्म सबमिट किया जाएगा, नहीं तो नहीं किया जाएगा। पॉइंट ये भी क्लियर हो चुका होगा। I hope कि ये छोटी सी जानकारी आप लोगों को दी है और ये जानकारी आप लोग समझ चुके होंगे। अगर और कोई इसके बारे में जानकारी लेनी है तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऑफिशियल साइट का लिंक दूंगा, इसके बारे में पूरी डिटेल्स दूंगा, पूरी चीज़ें समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप लोग इसमें अप्लाई कर सकें। तो हाल ही में अभी निकली हुई मेट्रो की वैकेंसी है, एप्लीकेशन फीस किसी प्रकार का जो डाक टिकट वगैरह है वो आप लोगों को देना होगा, इसके अलावा और कोई चार्जेज नहीं लगेंगे आपसे। एग्जाम का तो बिल्कुल मत सोचिएगा, कोई एग्जाम नहीं होने वाली, बस interview होगा या फिर एक्सपीरियंस के साथ आपका इंटरव्यू, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई वगैरह जी ये होने वाला है। इसके अलावा आपके पास कुछ नहीं होगा। उम्मीद करेंगे कि वीडियो अच्छा लगा होगा और जो नौकरी लगे वो कमेंट में जरूर बताएं। आज का इतना ही, नए अपडेट के साथ फिर एक और वीडियो की शुरुआत करेंगे। Thank you, जय हिंद।